नमस्कार आदाब आप देख रहे दवायर और मैं हूँ आपके साथ अतुल हो वाले मैं अभी मौझूद हूँ उत्तराखंड की राजधानी दहरादून में और जैसे ही चर्चा चल रही है पूरे मीडिया में आप देख ही रहे कि जिस तरह से UCC यानी Uniform Civil Code समाननागरी सहीता का जो बिल है वो उत्तराखंड की पुशकर सिंग्धामी गवर्मेंट ने विदान सभा में रखा है और उसको पारित करने के लिए या उसको सम्मती देने के लिए अभी विदान सभा में चर्चा है वो होने वाली है – जिस तरह से या बिलको समने रखा है उसको कई सारे सवाल खड़े हो रहे क्योंकि अगले आने वहले दो महिने में लोकसभा के elections है उसको देखते हुए क्या ये बिल समने रखा है और भी कई सारे यहाँ पर सवाल उठ रहे ہے मैं अभी ग्राउंड पर मौजुद हूँ और यहां पर इस समय इस बिल जो आया है उस पर चर्चा करने के लिए मेरे साथ मौजुद है एक्स चेर पर्सन ऑब बार कांसल उत्राखंट की रजीया बेक मैडम हम उनसे बात करेंगे और जानेगे कि उनको क्या लगता है इस बिल के बारे में क्या यह बिल सही है या गलत है जिस तरह से इसको रखा है सामने या जिस तरह से यह गवर्मन्ट यह बिल यूनिपॉरम कि अब कोई ब्ता है जब भी कोई बनता है यह जब ही कानून आता है वो उस परदेश की जनता के लिए और उनके हितो के लिए इस बिल में कौन साहित साथने की बाते इसमें सिरफ अभी दो हजागे 24 में होने वाले एलेक्शन के हितों को साधने की बात और सेकंड इनका है कि मुख्या मंत्री की चड़चा हो जाए कि पहला पर्देश बन गया उत्राखंड जिसने यूशी सी लागू कर लिया तो इसके अलावा इस बिल के अंदर और कुछ नहीं है और दूसरा इनका जो हिड समाज को टार्गेट किया जा रहा है यानि टार्गेट बन रहा है और इस तरह आप टार्गेट करेंगे किसी समाज को और जैसा कि बिल में आपने देखा कि जब इन्होंने पटल पे बिल रखा तो उसके कुछीजें निकल के आई और इसमें साभी निकल के आए कि हम एक वोड़ किया तो बनाड़ को यहां पर इस जामिल नहीं कि आपको क्या लगता दूर है जो एक तो एक समाज को करना कि तुमारे लिए तुमारे लिए कट गरे में खड़ा करें तुमारे लिए कानून बनाएंगे तुमारी कुछ चीजें उन्हें चीन के चीनने वाली चीजें हो यह दूसरा ट्राइबल के साथ चेड़ चाड़ नहीं करेंगे उसका बोड़ बैंक और एक समाज को डिखा कर दूसरे समाजों को कि हम तुमा इन के लिए लो लेकर आए इदत की बात आप कर रहे हैं उसमें आप हलाला की बात कर रहे हैं उसमे और हलाला से वेरी परसनल मेटर उन मेटर को आप किसी भी कानून में लाके छेड़ चाड़ नहीं कर सकते हैं मैं तो कहती हूं चाहे ट्राइबल है हिंदू है मुस्लिमी है सिक कोई भी है अब आप बताईए कि अगर ये विवा की बात करते हैं तो आनन मेरी एक्टर को क्यो ही नहीं छिडा नहीं सिरा बाब बात हिद्दत और आहलाला की कर रहे अब गोदल के कानूं प्सका हमारा तो हित नहीं इसमें महिलाओं को इनौन के बैनेफिट की कोई भी नहीं कही एसी तो 5 cannotis यह है और यह जो आगे ती पांश लोगों की बना ग Это भी खाँ पाँ काई कि एक तरफा जो कमिटी ने रिपोर्ट जो है कोई की में या विधान सभाव में लोज बनते हैं तो हईटा करते हैं वहां अपने अपने हैं धार थर्म से यह और कोई मतलना और पुरुम तो वह सामने एक कले esperar और इसके Brazil क्या हृंगे अकिन concurable करें तो कोई की इस बीला कोई माइनरिटी का कोई भी एक्सपर्ट नहीं बैठा पहली बात और एक लाग सतर हजार के जब इन्हों ने अबजेक्शन मागे थे एक लाग सतर हजार से ज़्यादा के अबजेक्शन गए हैं कि हमें जानकारी नहीं है कि आप किसके बारे में बात कर रहे हैं और जो लॉज बनाने जा रहे हैं उसमें कम से कम उन लोगों की रायतोले जिनके लिए आप कहते हैं कि उनकी इदत ख़िए जिनके लिए क्या चीज़ आपको लेकिन किसी को नहीं रखा इनों और जो उनकी बात बता हैं एक लाग सतर हजार से जादे कि जो अबजेक्शन गए उसमें मुख्यामंत्री जी ने क्यो one करि ये इतना बड़ाultं आरहा है इसका विरोध कर रहा है तो क्यों कर रहा है आपने उसको दर किनार करके और जबड़स्थी सosi पटल पर रखदिया कि हमें तो कर न ही भी मेंतुलर आपको किस लिए बनाए जा रहा था ऐसे कानून बनाए जाएंगे कोई भी कानून बनता है उसके प्रक्रिया होती है प्रोसिजर होता है बहुत आप स्रोली उसको बनाएंगे बनाए हम कहते हैं यूनिफॉर्म सिविल कोट अकर देश के अंदर लाना है तो यह सेंडर का मैट अब दिवाइड़ फैमिली का मैटर आप उसको कहीं लेकर आएं आप ने उसका जिकर नहीं किया अब तो दो बात दिखा रहे हैं हमने इद्धत कर दिया खलाला कर दिया इस पर यह पूरा यह कानून दिखा दिया और आज ही यह जो कानून बनाएं इससे हिंदु भाइट ह हुए हैं वो समझ नहीं रहे हैं अभी उनके खिलाफ जब निकल के चीजी आएगी कैसे मतलब दुबाई कैसे तोड़ा सा एक्स्प्लेंट करते हैं कि इनको क्या किया गया तो आर्टिकल 14 के अंदर तो समान तक ही बात करेंगे तो उनको भी लाने पड़ेगा हाई कोट से तो फिर वो भी उसी काटगरी में आ गए तो फिर एक हवा दिखा रहे हैं अभी दो माहिने में तो कोई रिट नहीं होने की तब तक यह उन लोगों को किसी तरह साध लेंगे तो इस तरह के कानून अगर बनने जा रहे हैं तो यह देश का बेड़ा गर कर रहे हैं ना कि तलाक का मामला हो या शादी का मामला हो सरकार तो कह रहे हैं कि हमने मैलाओं को भी अधिकार दिये है प्रॉपर्टीप का हो या शादी करने का हो दूसरी शादी करने का हो एक मैला होने के नाते आप इस बिल को कैसे देखते हैं इतना है पर जाड़ लोग इतना मतला बेहु वीओ आज तक अपनी जिंदेगी में नी देखा मैंने निगले हैं पता नहीं इसे डफार कह सकती हूं इसलिए एक तरह आप कहते हैं की पहुल विवा को आप मैंने सम समय क्फिर आपको दिए सबust हैं कि निशन कर आप पूरी अजादी है आप रिजिस्टेशन करा इस रोज रिजिस्टेशन करायें आप बढ़ी बाणियतार लीविजिचन को यह तर विि द होगा ऑं बहुए रिजिस्टेशन कर आज कर वालें जाके आज हैं लोग वो हिंदू या मुस्लीम है दो लोग अगर हिंदू मुस्लीम है तो आप फट से लाएंगे कि धर्म परिवर्तन हो गया एक जगड़ आप शुरू कराएंगे दूसरे आपने कहा कि दो लोग अगर रिलिंग रिलेक्टिशिप में रहते हैं तो वो कितने भी बार रह ले आज रिश्टेशन कराया, कल चैंसिल करा दिया फिर दो लोग और जुड़े उन्होंने रिश्टेशन कराया तो ये समाच को ले के हाँ जा रहे है कौन सी परंपरा का आगार रहे है किस समाच की न्यू डाली गहीं है इस इस एक कौंसेप्ट को लेकर आये हैं कि हम बिल्कुल फिरी लीक सबको लिविंग रिलेस्टिप के लिए अमंतरित कर रहे हैं आईए आप इस तरह से अपने जिन्देगी को जारिए दूसरी बात उस रिलेस्टिप से जो बच्छे होंगे उनकी लिजटी मैसी के बारे में आप क्या कहेंगे वो बच्छे कहा जाए तो यह थोड़ को जाए उन बच्छों के लिए क्या प्रोविजन इसके रहे हैं आने माले दो मैने में लोग सभा के एलेक्शन होने माले पूरे देश में नई सरकार चुनी जाने माले हैं क्या इसको मद्दे नजर रखते हुए मद्दाताओं का अकरशित करने के लिए यह बिल रखा गया है या एक बैस तयार किया गया है क्योंकि कल भी हमने देखा कि जिस समय मुक्यमंद्री ने ये बिल जो है वो विदान सबा में रखा तब जैस्री राम के नारे है जो विदान सबा में लगाए गए गए बिल फिल मैं तो शुरू में आप से कि ये टार्गेटेड लो है जो इंट्रडूश किया जा रहा है टार्गेटेड है और एक समाज को एक पर्टिकुलर माइनोरिटी को ये दिखाते हैं कि देखो इनको हम मार रहे हैं और दूसरा समाज उससे खुष हो रहा है कुछ लोग चंद लोग पुरा भारत वर्स ऐसा नहीं है लेकिन चंद लोग जो आपने बताया कि इसे नारी लग रहे हैं ये लग रहे हैं तो ये अधिस और कुरान शरीप में और शरीयत में पहले से ही वो चीजे हमको मौया कराई ही है वो चीजे एक डफर कानून बना कि आज भी डफर कानून बना दिया है तो निश्चित तोर पे पॉलाराइजेशन होगा चाहे दो परसंट का पुलाराइजेशन हो दो हजार चोबिस के लिए इसी कवाइदी चल रही है तो लोग इसे नाकार भी सकते हैं जब बिल को पढ़ेंगे लोग तो निश्चित मुझे यकीन है मुझे भालत वर्स की जनता पर पूरा यकीन है जब इस तरह के डफर कानून को देखेंगे वो इसको इसको कंडम करेंगे और इनका किसी धर्म को आप तैंच पर रूर नजर से देखेंगे आप सब को इजस से देखेंगे अपा हमारा हिंदू हिंदू धर्म में हम उसको भी इज़त से देखते हैं मुस्लिम दर्में उसे देखते हैं दूसरे लोगों का धर्में उसे भी देखते हैं क्योंकि हमारा और अपनी राशी चुने